ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शशिकांत यादव। और अब पेश हैं आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने हरियाणा में राज्यों के गृहमंत्रियों के चिंतन शिविर को संबोधित किया। बंदूक और कलम के नक्सलवाद सहित सभी तरह के नक्सलवाद को जड़ से खत्म करने पर बल दिया। सेल अध्यक्ष सोमा मंडल ने आज भिलाई प्रवास के दौरान उम्मीद जताई कि वर्ष 2030 तक सेल की उत्पादन क्षमता दोगुनी हो जाएगी। सड़क पर जन्मदिन मनाने और तलवार चाकू से केक काटने वालों के खिलाफ पुलिस करेगी सख्त कार्रवाई, बिलासपुर आईजी ने दिए निर्देश। और नहाय खाय की रस्म के साथ आज से शुरू हुआ छठ पूजा का चार दिवसीय अनुष्ठान। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पंचप्रण को सुशासन का पथ प्रदर्शक होना चाहिए। हरियाणा के सूरजकुंड में राज्यों के गृहमंत्रियों के दो दिन के चिंतन शिविर को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अमृतकाल में भारत के विकास की परिकल्पना को साकार करने में पंचप्रण की भूमिका महत्वपूर्ण होगी। श्री मोदी ने कहा कि देश को मजबूत करने से देश का हर नागरिक सशक्त होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि अपराध अब स्थान विशेष तक सीमित नहीं है, अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय अपराध की घटनाएं भी बढ़ रही हैं, इसलिए राज्यों की एजेंसियों के बीच और केंद्र तथा राज्य एजेंसियों के बीच परस्पर सहयोग महत्वपूर्ण होता जा रहा है। श्री मोदी ने कहा कि चाहे साइबर अपराध हो या हथियारों या मादक पदार्थों की तस्करी के लिए ड्रोन तकनीकों का इस्तेमाल, सरकार को इनसे निपटने के लिए नई तकनीकों की दिशा में काम करते रहने की जरूरत है। प्रधानमंत्री ने सभी राज्यों की पुलिस के लिए एक जैसी वर्दी पर विचार करने का सुझाव दिया। उन्होंने कहा कि इससे कानून प्रवर्तन एजेंसियों को एक समान पहचान मिलेगी। आतंकवाद के जमीनी नेटवर्क को खत्म करने की आवश्यकता को दोहराते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि यह समय की मांग है कि सब एक साथ आएं और स्थिति को संभालें। उन्होंने कहा कि नक्सलवाद का हर रूप, चाहे वह बंदूक वाला हो या कलम वाला, देश के युवाओं को गुमराह करने से रोकने के लिए उन्हें जड़ से उखाड़ना होगा। प्रधानमंत्री ने चेतावनी दी कि ऐसी ताकतें आने वाली पीढ़ियों की मानसिकता को विकृत करने के लिए और बौद्धिक क्षेत्र को बढ़ा रही हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले आठ वर्षों में देश में नक्सल प्रभावित जिलों की संख्या में काफी कमी आई है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर हो या पूर्वोत्तर, आज वे स्थायी शांति की ओर तेजी से बढ़ रहे हैं। Steel authority of India limited SAIL अध्यक्ष सोमा मंडल ने कहा है कि राष्ट्रीय इस्पात नीति के तहत लक्ष्य प्राप्ति के लिए भारतीय इस्पात प्राधिकरण सेल दृढ़ संकल्पित है और इस दिशा में सेल की सभी इकाइयां पूरी दृढ़ता के साथ कार्य कर रही हैं। अपने भिलाई प्रवास के दौरान मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने उम्मीद जताई कि रावघाट माइंस में खनन शुरू हो जाने से वर्ष 2030 तक सेल की उत्पादन क्षमता दोगुनी होकर तैंतीस मिलियन टन हो जाएगी। सेल अध्यक्ष ने भिलाई इस्पात संयंत्र के निरीक्षण के बाद कहा कि संयंत्र के प्रत्येक विभाग में प्रगति देखने को मिल रही है। उन्होंने कहा कि सेल की सभी इकाइयों के आधुनिकीकरण की दिशा में कार्य किया जा रहा है।
प्रदेश कांग्रेस की पॉलिटिकल अफेयर कमेटी की बैठक आज राजीव भवन में हुई। बैठक के दौरान पार्टी की संगठनात्मक मजबूती, वर्ष 2023 के विधानसभा चुनाव और वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की रणनीति पर चर्चा की गई। बैठक के दौरान पार्टी के नवनिर्वाचित राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी को और मजबूत करने का प्रस्ताव पारित किया गया। बैठक में पार्टी के प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, प्रभारी सचिव डॉक्टर चंदन यादव सहित पार्टी के अनेक पदाधिकारी उपस्थित थे। वहीं कांग्रेस की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक आगामी इकतीस अक्टूबर को राजीव भवन में आयोजित की जाएगी। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने कहा है कि प्रदेश के सभी जिला अस्पतालों, प्राथमिक और सामुदायिक स्वास्थ्य केन्द्रों तथा अन्य हेल्थ सेंटरों में मरीजों के इलाज के लिए पर्याप्त दवाओं का स्टॉक होना चाहिए। उन्होंने कहा कि लोगों के इलाज के लिए धन की कोई कमी नहीं है, इसके लिए राज्य शासन द्वारा पर्याप्त मात्रा में बजट उपलब्ध कराया जा रहा है। यह बात श्री सिंहदेव ने आज मंत्रालय में यूनिवर्सल हेल्थ केयर के अंतर्गत गैर संचारी रोगों के इलाज की व्यवस्था संबंधी बैठक को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा कि गैर संचारी रोगों की रोकथाम और इलाज की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में गैर संचारी रोग जैसे कैंसर, मधुमेह, रक्तचाप, हृदय रोग और किडनी रोग से पीड़ित मरीजों के इलाज की त्वरित व्यवस्था की जानी चाहिए। श्रोताओं, आकाशवाणी केन्द्र रायपुर से हर शनिवार को प्रसारित किए जाने वाला समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम बातों बातों में इस बार छत्तीसगढ़ आदिवासी लोक कला अकादमी द्वारा किए जा रहे कार्यों पर केंद्रित रहेगा। इसके तहत अकादमी के अध्यक्ष नवल शुक्ल से ली गई भेंटवार्ता प्रसारित की जाएगी। इसका प्रसारण आकाशवाणी केन्द्र रायपुर से कल उनतीस अक्टूबर को सुबह साढ़े दस बजे से किया जाएगा। इसे छत्तीसगढ़ स्थित आकाशवाणी के सभी केन्द्र रिले करेंगे। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। सड़क पर केक काटकर जन्मदिन मनाने वालों पर पुलिस अब सख्त कार्रवाई करेगी। वहीं तलवार और चाकू से केक काटकर वीडियो वायरल करने वालों के खिलाफ आर्म्स एक्ट की कार्रवाई की जाएगी। बिलासपुर रेंज के पुलिस महानिरीक्षक रतनलाल डांगी ने ऐसे शरारती तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश देते हुए कहा कि अब बीच सड़क पर जन्मदिन मनाने और केक काटने पर संबंधित क्षेत्र के थानेदार जिम्मेदार होंगे। उन्होंने रेंज के सभी पुलिस अधीक्षकों को सोशल मीडिया में बंदूक, पिस्टल, तलवार और चाकू के साथ केक काटते हुए वीडियो वायरल करने वालों के खिलाफ आर्म्स एक्ट के साथ ही अन्य धाराओं के तहत केस दर्ज कर जेल भेजने के आदेश दिए हैं। धमतरी जिले के दुगली वन परिक्षेत्र के ग्राम चारगांव में खेत में स्थित एक कुएं में तीन हाथी गिर गए थे, जिन्हें सुरक्षित निकाल लिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार कल रात तीनों हाथियों के कुएं में गिरने की सूचना मिलने पर वन मंडलाधिकारी मयंक पांडेय सहित वन अमला मौके पर पहुंचा। अमले ने दो जेसीबी, सर्च लाइट्स, रेत और लकड़ी के लट्ठे की व्यवस्था कर ली थी, लेकिन रात होने के कारण रेस्क्यू नहीं किया जा सका। इस बीच आज सुबह कुएं में गिरे दो हाथी नजदीक के सोलर संयंत्र के सहारे बाहर आ गए। वहीं वन अमले ने जेसीबी की मदद से कुएं के एक छोर को हटाया, जिसके बाद तीसरा हाथी भी कुएं से बाहर आ गया। वन विभाग के अनुसार तीनों हाथी जंगल के भीतर सुरक्षित और स्वस्थ हैं। कबीरधाम जिले में बैगा जनजाति के अस्सी शिक्षित युवाओं को शिक्षा, राजस्व, सहायक शिक्षक, पशुपालन विभाग में परिचारक और भृत्य के पदों पर नियुक्ति प्रदान की गई है। कबीरधाम के जिला कार्यालय में वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने इन युवाओं को नियुक्ति प्रमाण पत्र प्रदान किया। बिलासपुर रेल मंडल ने अपने क्षेत्र की गाड़ियों में ई कैटरिंग सुविधा उपलब्ध कराने वाले वेंडर्स की संख्या बढ़ाने का निर्णय लिया है। वर्तमान में बिलासपुर मंडल के अंतर्गत तीस ई कैटरिंग वेंडर्स विभिन्न गाड़ियों में खानपान की सुविधा उपलब्ध करा रहे हैं। रुचि की अभिव्यक्ति के अंतर्गत ई कैटरिंग सुविधा उपलब्ध कराने के इच्छुक वेंडर्स विस्तृत जानकारी के लिए मुख्य वाणिज्य निरीक्षक खानपान से संपर्क कर सकते हैं। देशभर में चार दिन का छठ पूजा अनुष्ठान आज से शुरू हो गया है। इस पवित्र त्यौहार में श्रद्धालु जीवन का स्रोत माने जाने वाले भगवान सूर्य की विशेष पूजा अर्चना करते हैं। आज श्रद्धालु नहाय खाय मना रहे हैं। कल खरना है, जिसमें भक्त पूरे दिन उपवास रखेंगे और शाम को सूर्यास्त के बाद अपना उपवास तोड़ेंगे और सूर्य की पूजा करेंगे। कल शाम को प्रसाद ग्रहण करने के बाद वे अगले छत्तीस घंटे तक निर्जला उपवास रखते हैं। छठ पूजा के तीसरे दिन भक्त घुटने तक गहरे पानी में खड़े होकर डूबते सूरज को अर्घ देंगे। सोमवार को उगते सूरज को अर्घ देने के साथ छठ पूजा अनुष्ठान संपन्न होगा। छत्तीसगढ़ में भी छठ पर्व को लेकर लोगों में उत्साह का माहौल है। इसे देखते हुए तालाबों और नदियों के घाटों की सफाई की गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उत्तर भारतीय और भोजपुरी समाज सहित समस्त प्रदेशवासियों को छठ महापर्व की बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। बाईसवीं राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता कल से बिलासपुर के राजा रघुराज सिंह स्टेडियम में शुरू हुई। तीस अक्टूबर तक चलने वाली इस स्पर्धा में राज्यभर से लगभग एक हजार छह सौ खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं। इस दौरान karate, baseball, kabaddi, hockey, cricket और फ्लोर बॉल की प्रतियोगिताएं हो रही हैं। पहले दिन कल बस्तर और बिलासपुर संभाग के बीच क्रिकेट मैच खेला गया, जिसमें बिलासपुर की टीम ने जीत दर्ज की। अब कुछ अन्य खबरें संक्षेप में।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज कांकेर जिले के नथिया नवागांव पहुंचे। वहां उन्होंने छत्तीसगढ़ विधानसभा के उपाध्यक्ष स्वर्गीय मनोज सिंह मंडावी के शांतिभोज कार्यक्रम में शामिल हुए और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इस मौके पर विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत, आबकारी मंत्री कवासी लखमा सहित अन्य मंत्री, कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया और प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम सहित अन्य जनप्रतिनिधि उपस्थित थे। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव आज कांकेर जिले में एक कार्यक्रम में शामिल होकर लौट रहे थे, तभी कुरुद के पास उनके काफिले का एक वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इस हादसे में दो पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। हिदायतुल्ला राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय द्वारा vice chancellor means cum merit छात्रवृत्ति योजना की शुरूआत की गई है। इसके तहत बीए एलएलबी ऑनर्स के द्वितीय से पंचम वर्ष के 24 और एलएलएम के द्वितीय सेमेस्टर के छह छात्रों को प्रतिवर्ष वार्षिक शुल्क के 50 प्रतिशत की छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। रायपुर के सड्डू स्थित शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था में आज से दो दिवसीय अप्रेंटिसशिप मेले का आयोजन किया जा रहा है। इसमें fitter, motor mechanic, diesel mechanic, welder, turner, विद्युतकार, इलेक्ट्रॉनिक्स के आईटीआई उत्तीर्ण प्रशिक्षणार्थी भाग ले सकते हैं। रायपुर कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेन्द्र भूरे ने महिला और बाल विकास विभाग में संविदा पर नियुक्त नौ अधिकारी कर्मचारियों के खिलाफ संविदा नियम के अंतर्गत सेवा से बर्खास्तगी की कार्रवाई की है। इनकी सेवाएं इकतीस अक्टूबर से स्वतः समाप्त मानी जाएंगी। जांजगीर चांपा जिले के पंतोरा गांव में पेट्रोल टैंकर की चपेट में आने से मोटरसाइकिल सवार एसईसीएल कर्मी की मौत हो गई। घटना से नाराज ग्रामीणों ने मार्ग पर चक्काजाम कर दिया। बाद में मुआवजा मिलने के बाद ग्रामीण शांत हुए। रायगढ़ शहर के युवा व्यवसायी मयंक मित्तल की आत्महत्या के मामले में रुपए के लिए धमकी देने के आरोप में पुलिस ने सात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार किया है। और जांजगीर चांपा जिले की बलौदा पुलिस ने अवैध रूप से कोयले का भंडारण करने के मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। उसके पास से साठ टन कोयला जब्त किया गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने हरियाणा में राज्यों के गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर को संबोधित किया। बंदूक और कलम के नक्सलवाद सहित सभी तरह के नक्सलवाद को जड़ से खत्म करने पर बल दिया। सेल अध्यक्ष सोमा मंडल ने आज भिलाई प्रवास के दौरान उम्मीद जताई कि वर्ष 2030 तक सेल की उत्पादन क्षमता दोगुनी हो जाएगी। सड़क पर जन्मदिन मनाने और तलवार चाकू से केक काटने वालों के खिलाफ पुलिस करेगी सख्त कार्रवाई, बिलासपुर आईजी ने दिए निर्देश। और नहाय खाय की रस्म के साथ आज से शुरू हुआ छठ पूजा का चार दिवसीय अनुष्ठान। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।